नमस्कार दोस्तों, आज अपन मनोविज्ञान के Topic अधिगम पे चर्चा करेंगे। दोस्तों, इससे पहले अपन पार्ट वन और पार्ट टू के अंदर चर्चा कर चुके हैं दोस्तों, जिसके अंदर पार्ट फर्स्ट के अंदर अपन अधिगम क्या है, अधिगम वक्र, अधिगम की विशेषता पढ़ चुके हैं दोस्तों। पार्ट टू के अंदर दोस्तों अपन अधिगम के व्यवहारवादी सिद्धांत पढ़ चुके हैं दोस्तों। अब पार्ट थ्री के अंदर दोस्तों पढ़ेंगे अपन क्षेत्रवादी सिद्धांत और गेस्टाल्टवादी सिद्धांत। तो दोस्तों वीडियो आगे बढ़ने से फिर पहले चैनल को कीजिए लाइक, सब्सक्राइब, और जिन्होंने भी अभी तक अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, वो पहले चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। यदि दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को कीजिए लाइक और शेयर। आइए दोस्तों आज अपन अधिगम के क्षेत्रवादी सिद्धांतों को एक एक करके पढ़ते हैं। तो दोस्तों अपन अधिगम के क्षेत्रवादी सिद्धांतों के अंदर सबसे पहले पढ़ेंगे, पहला सिद्धांत पढ़ेंगे अधिगम के सोपान। रॉबर्ट गेने, सामाजिक विकास का सिद्धांत बांडुरा, निर्मितवाद सिद्धांत किसने दिया था दोस्तों? जेरोम ब्रूनर। आवश्यकता पदानुक्रम का सिद्धांत abraham maslow, अधिगम का अनुभव जन्य सिद्धांत कार्ल रोजर्स, अधिगम का तल या क्षेत्र का सिद्धांत kurta Levin, छिन्न पूर्ण का सिद्धांत टॉलमैन, सूचना प्रौद्योगिकी का सिद्धांत मिलर, आधुनिक संज्ञानवादी सिद्धांत। दोस्तों इसमें भी एक बार क्वेश्चन पूछ लिया गया है, आधुनिक आधुनिक संज्ञानवादी का सिद्धांत किसने दिया था? आसुबेल ने। तो दोस्तों ये भी सिद्धांत पढ़ेंगे। तो दोस्तों अपन कुल यहाँ पर दस सिद्धांत पढ़ेंगे आज। क्षेत्रवादी सिद्धांत के अंदर दोस्तों सबसे पहले देखते हैं रॉबर्ट गेने का सिद्धांत। अधिगम के सोपान का सिद्धांत दिया था दोस्तों रॉबर्ट गेने ने, the condition learning of book के अंदर लिख दिया हुआ है। दोस्तों इसने आठ सोपान दिए थे अधिगम के। सबसे पहला सोपान दिया था दोस्तों अधिक संकेत अधिगम किस पर आधारित है दोस्तों? पावलोव पर। उद्दीपन अनुक्रिया का जो किस पर आधारित है? थार्नडाइक के सिद्धांत पर आधारित है। श्रृंखला अधिगम जो किसके सिद्धांत पर आधारित है? स्किनर पर। चौथा सिद्धांत दिया था शाब्दिक, पांचवा विभेदन सिद्धांत, छठा प्रत्यय, सातवां नियम, आठवां समस्या समाधान। तो दोस्तों ये नीचे से ऊपर की ओर, सरल से कठिन की ओर है। दोस्तों इसके अंदर प्रथम तीन सिद्धांत जो स्मृति स्तर के हैं, हर्बर्ट स्पेंसर ने दिए थे, हर्बर्ट स्पेंसर के साथ हैं। उसके बाद दोस्तों इसमें शाब्दिक, विभेदिक और प्रत्यय अवबोध स्तर पर हैं, मॉरिसन ने दिया था। और थर्ड है दोस्तों चिंतन स्तर, हंट ने दिया था, हंट।
उसके बाद दोस्तों दूसरा सिद्धांत पढ़ते हैं अपन, सामाजिक विकास सिद्धांत किसने दिया था दोस्तों? बांडुरा, अल्बर्ट बांडुरा ने दिया था सामाजिक विकास सिद्धांत। दोस्तों बांडुरा एक समाजवादी मनोवैज्ञानिक थे। बांडुरा को सामाजिक विकास का जनक भी कहा जाता है। सामाजिक विकास से आशय समाज द्वारा मान्य व्यवहार को स्वीकारना, समाज द्वारा अमान्य व्यवहार को त्यागना सामाजिक विकास कहलाता है। बांडुरा के अनुसार बालक अपने परिवार या समाज के सदस्यों के द्वारा किए जाने वाले कार्यों को देखकर सीखता है। अतः बांडुरा के अनुसार बालक सर्वाधिक नकल या अनुकरण के माध्यम से सीखता है और इसी पर अनुकरण को ही अनुकरण पर ही बांडुरा ने सर्वाधिक बल दिया है। जैसे चलना, फिरना, खेलना, कूदना, पढ़ना, लिखना, जीवन के अन्य कार्य करना। बांडुरा ने अपने सिद्धांत का प्रतिपादन करने हेतु जीवित जोक जोकर गुड़िया पर प्रयोग किया था। बांडुरा ने अपने सिद्धांत का प्रतिपादित करते हैं तो चार सोपान दिए थे दोस्तों। पहला अवधान, धारण, पुनःस्मरण और पुनर्बलन। दोस्तों ये चारों सोपान बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला अवधान, देखना, धारण करना, व्यवहार करना। पुनः प्रस्तुतिकरण यानी दूसरों के सामने प्रस्तुत करना। जो चीज़ अपन धारण करते हैं वो चीज़ दूसरों के सामने किस तरह से अपन प्रस्तुत करते हैं, यानी कि अपना व्यवहार किस तरह से है। उसके बाद दोस्तों लास्ट में होता है पुनर्बलन। बांडुरा के सिद्धांत के शैक्षणिक महत्व। सबसे पहला अनुकरण द्वारा सीखने पर सर्वाधिक बल दिया है बांडुरा ने। बालक बालिकाओं में सामाजिक गुणों का विकास करने में सहायक हैं। अपनी सभ्यता एवं संस्कृति का स्थानांतरण करने में सहायक हैं। वीर पुरुषों की जीवनी का परिचय कराने में सहायक हैं। बांडुरा के अनुसार छोटे बालकों के समक्ष शब्दों का प्रयोग न करें। कहने का मतलब बांडुरा के अनुसार छोटे बच्चों के समक्ष अनुचित शब्दों का प्रयोग ना करें, क्योंकि बालक अनुकरण द्वारा सीखते हैं। तो दोस्तों बांडुरा ने सर्वाधिक बल दिया है अनुकरण पर। उसके बाद दोस्तों तीसरा सिद्धांत पढ़ते हैं निर्मितवाद सिद्धांत, जेरोम ब्रूनर। निर्मितवाद सिद्धांत या ज्ञान संरचनावाद सिद्धांत। बालक बालिकाओं के लिए शिक्षक द्वारा ऐसे अधिगम योग्य वातावरण का निर्माण करना जिससे बालक अपनी विषय वस्तु को सरलतापूर्वक सीख सकें, यानी कि निर्मितवाद या संज्ञानवाद की उत्पत्ति जीन पियाजे के संज्ञानवाद क्षेत्र से मानी जाती है। निर्मितवाद एक छात्र केंद्र प्रक्रिया है दोस्तों।
निर्मितवाद एक छात्रवादी, छात्र केंद्रित प्रक्रिया है, जिसमें बालक स्वयं सक्रिय रहकर ज्ञान ग्रहण करते हैं। ब्रूनर के अनुसार निर्मितवाद में बालक बालिकाओं को उनकी विषय वस्तु इस प्रकार से सिखाई जाए जिससे उनकी रटने की प्रवृत्ति रोक सकें एवं बालक बालिकाओं को तार्किक व मानसिक संज्ञान स्मरण क्षमता का विकास कर सके। दोस्तों, ब्रूनर के अनुसार बालक बालिकाओं को इस प्रकार से सिखाया जाना चाहिए जिससे कि बालक बालिका रटने की क्षमता कम हो सके, अधिक से अधिक समझने का प्रयास करें। ब्रूनर ने ब्रूनर के अनुसार निर्मितवाद में बालक बालिकाओं को किसी भी विषय वस्तु का शिक्षण कराने से पूर्व विषय वस्तु के नियम, प्रकृति, उद्देश्य एवं सिद्धांतों के बारे में पूर्व में ही बता देना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको ध्यान में रखना। विषय वस्तु के नियम, प्रकृति, उद्देश्य और सिद्धांतों के बारे में पूर्व में ही बता देना चाहिए। ऐसा करने से क्या होगा दोस्तों? ऐसा करने से करने पर लिखना सरल हो जाएगा, बालक सीखने के लिए रुचि उत्पन्न करता है, सीखा गया ज्ञान स्थायी हो जाएगा, सीखे गए ज्ञान का स्थानांतरण किया जा सकता है ऐसा करने से। निर्मितवाद की विशेषता। निर्मितवाद एक बाल केंद्र प्रक्रिया है। ऐसे बालक जो स्वयं सक्रिय रहकर सीखते हैं। निर्मितवाद बालक बालक अपने पूर्व अनुभव के द्वारा ज्ञान ग्रहण करते हैं। निर्मितवाद के शिक्षक निर्मितवाद में शिक्षक केवल दिशा निर्देश का कार्य करता है। तो दोस्तों, निर्मितवाद के ये पांच बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको ध्यान में रखना REET के एग्जाम की दृष्टि से। यहाँ से सीटेट के अंदर भी एक आध क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। इससे बालकों के सामाजिक गुणों का विकास होता है। इनसे बालकों में समस्या समाधान योग्य योग्यता का विकास होता है। रटने की प्रवृत्ति पर रोक रखती है। दोस्तों, निर्मितवादों के प्रकार, ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। निर्मितवादों के प्रकार, संज्ञान संज्ञानात्मक निर्मितवाद कौन है दोस्तों? जीन प्याजे। जीन प्याजे ने बालक के बाह्य वातावरण की घटनाओं को घटनाओं से ज्ञान ग्रहण करता है जीन प्याजे के अनुसार। तो दोस्तों, सामाजिक निर्मितवाद, सामाजिक निर्मितवाद किसने दिया था दोस्तों? वाइगोत्स्की ने। वाइगोत्स्की के अनुसार बालक सामाजिक घटनाओं के आधार पर ज्ञान ग्रहण करते हैं। उसके बाद दोस्तों त्रिज्य निर्मितवाद जेरोम ब्रूनर। जेरोम ब्रूनर के अनुसार बालक स्वयं के विवेक स्वयं के विवेक से सीखते हैं और जेरोम ब्रूनर ने स्वयं के विवेक को ही आधार माना है।
तो दोस्तों निर्मितवाद की अवस्था तीन है, इनएक्टिव, आइकॉनिक और स्लाइम्बोलिक। तो दोस्तों इनएक्टिव, इनएक्टिव यानी विधि का निर्माण कितने वर्ष से, कितने, जीरो से दो वर्ष। इस अवस्था में बालक अपनी संवेदना के माध्यम से वातावरण से ज्ञान ग्रहण करता है, संवेदना के माध्यम से, जैसे ठंडा, मीठा, गर्म। उसके बाद दोस्तों आइकॉनिक प्रतिमा का निर्माण करना तीन से बारह वर्ष के बच्चों में। दोस्तों इस अवस्था में बालक प्रत्येक वस्तु को देखकर वातावरण से ज्ञान ग्रहण करता है, जैसे गाय पर निबंध लगता है लिखना। छोटी क्लास के अंदर के बच्चों को यदि गाय का निबंध दिया जाता है तो दोस्तों तो बच्चे इसके अंदर प्रत्यक्ष रूप से गाय को देखकर अपने मन के अंदर चिंतन करके ही गाय पर निबंध लिख पाते हैं, क्योंकि दोस्तों गाय को उसने प्रत्यक्ष रूप से देखे हुए हैं। तीसरा सिद्धांत दोस्तों, इसका तीसरा नियम स्लाइम्बोलिक। दोस्तों ये चिन्ह का निर्माण बारह वर्ष के ऊपर। इस अवस्था में बालक चित्र, चिन्ह, संकेत के माध्यम से सीखता है। दोस्तों ये चिन्ह का नियम। तो दोस्तों जेरोम ब्रूनर ने तीन नियम दिए थे, कौन कौन से दोस्तों? इनएक्टिव, आइकॉनिक, स्लाइम्बोलिक। दोस्तों ये तीन नियम दिए थे। दोस्तों जेरोम ब्रूनर का सिद्धांत आगमनात्मक श्रेणी में रखा गया है निर्मितवाद को। चौथा सिद्धांत देखते हैं दोस्तों, आवश्यकता एवं पदानुक्रम का सिद्धांत किसने दिया था दोस्तों? abraham maslow ने उन्नीस सौ चौवन के अंदर। abraham maslow एक मानवतावादी विज्ञान थे। abraham maslow ने अपने सिद्धांत में आवश्यकता पूर्ति पर सर्वाधिक बल दिया। दोस्तों abraham maslow ने किस पर सर्वाधिक बल दिया? आवश्यकता पूर्ति पर सर्वाधिक बल दिया। abraham maslow के अनुसार व्यक्ति अपनी आवश्यकता पूर्ति हेतु अनुक्रिया करता है। जिस तत्व से व्यक्ति की आवश्यकता पूर्ति होती है व्यक्ति उस वस्तु को सीख लेता है और व्यक्ति की आवश्यकता पूर्ति कभी पूरी नहीं हो सकती और सीखने की प्रक्रिया भी कभी समाप्त नहीं हो सकती। दोस्तों मैस्लो के अनुसार व्यक्ति अपनी आवश्यकता की पूर्ति निश्चित पदक्रम में करता है, इस कारण इसे पदानुक्रम का सिद्धांत कहा गया है। इसलिए दोस्तों इसको पदानुक्रम का सिद्धांत कहते हैं, क्योंकि व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति निश्चित क्रम में करता है। मैस्लो के अनुसार जब तक व्यक्ति व्यक्ति की प्रथम आवश्यकता की पूर्ति नहीं होती तब तक वह अपनी दूसरी आवश्यकता के बारे में विचार नहीं करता, जैसे किसी भूखे व्यक्ति द्वारा चोरी करके भोजन प्राप्त करना।
तो दोस्तों abraham maslow ने पांच पांच स्तर दिए थे, जिसके अंदर शारीरिक आवश्यकता, सुरक्षा की आवश्यकता, सामाजिक सम्मान पाने की आवश्यकता, आत्मसिद्धि की आवश्यकता। दोस्तों पहली और दूसरी आवश्यकता व्यक्तिगत आवश्यकता और दूसरी तीसरी आवश्यकता समा सम्मान पाने की आवश्यकता और समाज पाने की आवश्यकता सामाजिक आवश्यकता और तीसरी आत्मसिद्धि की आवश्यकता विशिष्ट आवश्यकता। तो दोस्तों ये कठिन से सरल की ओर, कठिन की ओर है। तो दोस्तों ये सिद्धांत किसकी ओर है? सरल से कठिन की ओर। उच्च स्तरीय सिद्धांत ऊपर की ओर है दोस्तों। दोस्तों इसके अंदर उच्च स्तरीय अधिगम कौन कौन से? तीसरे, चौथा और पांचवा, जबकि निम्न स्तरीय पहला और दूसरा। दोस्तों इसकी ट्रिक है सासू समाज में सम्मान पाने की आत्मसिद्धि। अधिगम का पांचवा सिद्धांत देखते हैं, क्षेत्रवादी का सिद्धांत। दोस्तों अधिगम का अनुभव जन्य सिद्धांत किसने दिया था दोस्तों? कार्ल रोजर्स ने। कार्ल रोजर्स के अनुसार बालक बालिकाओं को किसी भी विषय वस्तु का शिक्षण उनके प्रत्यक्ष अनुभव पर आधारित करके सिखाया जाना चाहिए। तो दोस्तों अनुभवजन्य का सिद्धांत प्रत्येक अनुभव प्रत्यक्ष अनुभव पर आधारित करके सिखाया जाना चाहिए, क्योंकि बालक प्रत्यक्ष अनुभव द्वारा सर्वाधिक सीखता है। परंपरागत विधियों के स्थान पर नवीन शिक्षण विधियों द्वारा सिखाया जाना चाहिए। छठा सिद्धांत देखते हैं दोस्तों, अधिगम का तरल रूपी या क्षेत्रवादी सिद्धांत किसने दिया था? kurta Levin ने 1917 में। Book the field of psychology. Kurt Lewin एक रासायनिक शास्त्री थे। दोस्तों kurta Levin ने एक सूत्र दिया था, एल बराबर एफ कोष्टक एफ पी इंटू ई। तो दोस्तों एल हो जाएगा अधिगम, एफ हो जाएगा अभिप्रेरणा, एफ हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर अभिप्रेरणा, पी हो जाएगा दोस्तों व्यक्ति और ई हो जाएगा वातावरण। दोस्तों kurta Levin ने चार सौ पाँच दिए थे। पहला आकांक्षा का स्तर, आकर्षण का उद्देश्य, स्मृति और गति, दंड और पुरस्कार। इसको ध्यान में रखिए दोस्तों। kurta Levin के अनुसार बालक बालिकाओं को किसी भी विषय वस्तु का शिक्षण कराने से पूर्व सर्वप्रथम उच्च अभिप्रेरणा एवं उच्च वातावरण का होना अति आवश्यक है। kurta Levin ने इन दोनों पर बहुत बल दिया था।
क्योंकि दोनों तत्वों में से किसी एक तत्व की कमी होने के उपरांत भी अधिगम प्रभावी नहीं हो सकता। कुर्ट लेविन ने अपने सिद्धांत का प्रतिपादन करते हुए निम्न सूत्र दिया था। तो दोस्तों ये सूत्र देख चुके हैं अपन, एल बराबर F into P into E. तो दोस्तों यहाँ पर कुर्ट लेविन ने तीन तत्व दिए थे, कौन कौन से? लक्ष्य, भर्त्सना, अवरोधक। और महत्वपूर्ण तीन शब्द दिए थे दोस्तों कुर्ट लेविन ने, जीवन दायरा, वेक्टर्स और टोपोलॉजी। तो दोस्तों ये तीन ये और तीन ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें दोस्तों। सातवां सिद्धांत देखते हैं दोस्तों, टॉलमैन का सिद्धांत, चिन्हपूर्ण का सिद्धांत। टॉलमैन के अनुसार बालक बालिकाओं को केवल शब्दों टॉलमैन के अनुसार बाल बालिकाओं को केवल शब्दों शब्दों के माध्यम से ही नहीं सिखाया जा सकता, उन्हें केवल चित्र, संकेत एवं चिन्हों के द्वारा भी सिखाया जा सकता है। टॉलमैन के अनुसार लक्ष्य में मार्ग पर ध्यान दिया जाता है, न कि अनुक्रिया पर। मूक बधिर बालकों को सिखाने में यह बहुत श्रेष्ठ है। तो दोस्तों टॉलमैन के अनुसार चिन्ह, संकेत के माध्यम से, चित्र चिन्ह संकेत के माध्यम से सिखाया जा सकता है, यानी कि जो बहरे गूंगे व्यक्तियों को इसकी इस सिद्धांत के आधार पर सिखाया जाता है। नॉट इम्पोर्टेंट दोस्तों, टॉलमैन का यह सिद्धांत व्यवहारवादी और गेस्टाल्टवादी का मिश्रण है दोस्तों सिद्धांत। आठवां सिद्धांत दोस्तों, सूचना प्रौद्योगिकी सिद्धांत मिलर। सूचना से आशय किसी व्यक्ति, वस्तु या घटना से संबंधित वह जानकारी जिस जिसका किसी न किसी प्रकार से कोई न कोई अर्थ हो निकलता हो एवं उन्हें प्रेषित किया जा सके, सूचना कहलाती है। कक्षा कक्ष में शिक्षक अपनी विषय वस्तु को बालक बालिकाओं तक जिन साधनों का प्रयोग किया जाता है उन्हें सूचना प्रौद्योगिकी के नाम से जाना जाता है। अतः मिलर के अनुसार बालक बालिकाओं को सिखाई जाने वाली वस्तु सुस्पष्ट रूप से दिखाई देनी चाहिए, अन्यथा अधिगम प्रभावी नहीं होगा। मिलर ने सूचना प्रक्रिया के सात सोपान बताए थे दोस्तों। पहला, सूचना के स्रोत यानी देने वाला शिक्षक, सूचना का प्रारूप कितना देना है, सूचना का माध्यम कैसे देना है, सूचना सामग्री क्या देनी है, सूचना का उद्देश्य क्या देना है, प्राप्तकर्ता और प्रत्युत्तर। तो दोस्तों मिलर ने सात सोपान दिए थे।
इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं गेस्टाल्टवादी के सिद्धांत। दोस्तों अपन ने पहला सिद्धांत पढ़े थे व्यवहारवादी, दूसरा क्षेत्रवादी और तीसरा पढ़ेंगे दोस्तों अब गेस्टाल्टवादी। गेस्टाल्ट शब्द का उद्भव 1912 में हुआ, परंतु इसका वास्तविक स्वरूप 1920 में प्रकट हुआ था। दोस्तों गेस्टाल्टवादी के जनक कौन है? वर्दीमर। इनके सहायक कौन कौन से? वर्दीमर, कोप्ता, कोलर को गेस्टाल गेस्टाल्टवादी मनोविज्ञान कहते हैं दोस्तों। इन तीनों को, वर्दीमर, कोप्ता, कोलर को। कुर्ट लेविन को गेस्टाल्टवादी का समर्थक माना जाता है। गेस्टाल्टवादी एक जर्मन भाषा का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ है समग्र और या पूर्णाकार। वर्दीमर ने दोस्तों दो पुस्तक रचना, लेख फिनोमिया और दूसरा प्रोडक्शन ऑफ थिंकिंग नामक पुस्तकों की रचना की थी। वर्दीमर का विचारधारा को विकसित करने का श्रेय कोलर को जाता है। दोस्तों कोलर ने एक सिद्धांत दिया था, अंतर्दृष्टि या सूझ का सिद्धांत। तो दोस्तों अपना अंतर्दृष्टि अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, सूझ का सिद्धांत, सीखने का व्यवहारवादी <clears throat> सीखने का व्यवहारिक सिद्धांत या सूक्ष्म सिद्धांत किसने दिया था दोस्तों? कोहलर ने। कब दिया था? 1925 में। अंतर्दृष्टि या सूझ से आशय विभिन्न नवीन परिस्थितियों में समस्या समाधान की मानसिक प्रक्रिया अंतर्दृष्टि या सूझ कहलाती है। कोहलर के अनुसार जब तक व्यक्ति के सम्मुख कोई समस्या प्रस्तुत होती है तो व्यक्ति समस्या समाधान का प्रयास करने लगता है, परंतु असफल रहता है। लेकिन अपने आसपास की परिस्थिति का पुनः अवलोकन या पुनः प्रयास करने पर अचानक व्यक्ति के मानसिक में समस्या से संबंधित समाधान उत्पन्न होता है, जिसे अंतर्दृष्टि या सूझ कहते हैं। दोस्तों ये लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से पुनः प्रयास करने पर अचानक व्यक्ति की मानसिक में समस्या समाधान उत्पन्न हो जाता है, जिसे अंतर्दृष्टि या सूझ कहते हैं। कोहलर के अनुसार अंतर्दृष्टि या सूझ तत्काल उत्पन्न होने वाली मानसिक प्रक्रिया है। दोस्तों कोहलर के अनुसार अंतर्दृष्टि सूझ या तत्काल उत्पन्न होने वाली मानसिक प्रक्रिया है। कोहलर ने अपने सिद्धांत का प्रतिपादित करने हेतु सुल्तान नामक चिंपांजी पर प्रयोग किया था, चार चरणों के अंदर। कोहलर के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति की समस्या एक समान होती है, परंतु समस्या समाधान की परिस्थिति भिन्न भिन्न होती है। यह भी इंपॉर्टेंट है दोस्तों।
शिक्षा में महत्व। सबसे पहले प्रतिभाशाली बालिकों सीखने में सहायक है दोस्तों सु अंतर्दृष्टि और सूझ का सिद्धांत। गणित और विज्ञान व्याकरण जैसे जटिल विषयों को सीखने में सहायक है। अधिगम का ये सिद्धांत बालकों को तार्किक एवं स्मरण की क्षमता में वृद्धि करने में सहायक है। इनसे बालक में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का निर्माण होता है। वर्तमान में बाल केंद्रीय पाठ्यक्रम का सिद्धांत इस पर आधारित है। अधिगम का ये सिद्धांत बालकों को यांत्रिक तरीके से सिखाने के खंडन करता है। दोस्तों यांत्रिक तरीके से सिखाने का सिद्धांत व्यवहारवादी सिद्धांत है। अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक छात्र से संबंधित दोस्तों, छात्र की आयु, मानसिकता, रुचि, बालक का स्वास्थ्य, शैक्षणिक पृष्ठभूमि, बालक की बुद्धि, अभिप्रेरणा। दोस्तों छात्र से संबंधित ये बहुत इंपॉर्टेंट कारक है। शिक्षक से संबंधित कारक हो सकते हैं दोस्तों, शिक्षक का व्यक्तित्व, विषय वस्तु का ज्ञान, मनोविज्ञान का ज्ञान, शिक्षण, शिक्षक का स्वास्थ्य, छात्र और शिक्षक में संबंध। विषय वस्तु से संबंधित हो सकता है विषय वस्तु की प्रकृति, विषय वस्तु का स्वरूप, विषय वस्तु का प्रस्तुतिकरण, विषय वस्तु का स्पष्टता और विषय वस्तु की भाषा। एक नेक्स्ट सिद्धांत पढ़ते हैं दोस्तों, आसुबेल का आधुनिक संज्ञानवाद सिद्धांत। दोस्तों यहाँ से भी REET के अंदर एक बार क्वेश्चन पूछा गया था, तो इस सिद्धांत को भी देखते हैं। आसुबेल का आधुनिक संज्ञानवाद सिद्धांत। दोस्तों अधिगम के प्रतिपादित किसने किया था दोस्तों? इसने आसुबेल ने चार प्रकार के दिए थे दोस्तों, अधिकरण करके सीखना, अन्वेषण करके सीखना, रटकर सीखना, अर्थपूर्ण करके सीखना। अधिकरण करके सीखना, बालक को विषय वस्तु को बोलकर या लिखकर दी जानी दी जाती है, बालक उसे आत्म कर लेता है। अन्वेषण करना या निरीक्षण करना, बालक दी गई सामग्री नया विचार खोज करने करके सीखता है, ये अर्थपूर्ण भी कहते हैं। रटकर भी हो सकता है, ये समस्या समाधान समाधान पर आधारित है। रटकर सीखना, बालक को दी गई सामग्री बिना समझे सीखना। अर्थपूर्ण सीखना, इसमें सीखने वाली सामग्री के सार तत्वों को समझने तथा उसके पूर्ण रूप से ज्ञान को जोड़ना। दोस्तों आसुबेल के अर्थ पूर्ण सीखने का सबसे महत्वपूर्ण बताएं और इसके आत्मसात को महत्वपूर्ण माना है। इस प्रकार संयोगात्मक सीखना, अधीनस्थ सीखना, सहसंबंध द्वारा सीखना, महाकोटि द्वारा सीखना, आसुबेल ने सीखने का निगमनात्मक सिद्धांत माना है। दोस्तों आसुबेल का सिद्धांत निगमनात्मक है। तो दोस्तों यहाँ पर इम्पोर्टेंट बात वाली बात है कि आसुबेल ने चार सौ पॉइंट दिए थे। पहला अधिकरण करके सीखना, अन्वेषण करके सीखना, रटकर सीखना, अधगरण करके सीखना।
तो दोस्तों इस प्रकार अपने अधिगम के सिद्धांत पूरे होते हैं। पहला व्यवहारवादी सिद्धांत, दूसरा क्षेत्रवादी सिद्धांत, तीसरा गेस्टाल्टवादी सिद्धांत। तो दोस्तों अपने तीनों सिद्धांतों को पढ़ लिए हैं, जो कि REET की दृष्टि से तीन या चार क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिलेंगे। यदि दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो दोस्तों अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिल सके। आने वाली वीडियो के अंदर दोस्तों अपन अभिप्रेरणा पढ़ेंगे ताकि REET की यूनिट टू कंप्लीट कर सकें। दोस्तों यूनिट की कंप्लीट छः क्वेश्चन आएंगे दोस्तों, यहाँ से चार क्वेश्चन बनते हैं अधिगम से और दो क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों अभिप्रेरणा से। तो आने वाले वीडियो के अंदर दोस्तों अपन अभिप्रेरणा पढ़ेंगे। Thank you भाई दोस्तों।